आज हम अम्रूदों का बाग देखेंगे, इनके यहां पे अम्रूदों का बाग है, तो अभी यह हमें अपने बाग में लेके जा रहे हैं हमाँ अम्रूदों काया कर्या है का कुछ अम्रूद कासी ह्ए हू है। घम कासी अम्रूदो तेखेंगे, वल्दार्स अम्रूदों कासी का सवा में याल्स हुज अम्रूदों कासी वल्स क्या है।arta 365 तो 29 और 15 चुल उर्ड़ देंगे लिएी सेवास हbersुचर गा आपको इसका पता के से चलता है कि यह पके गया वे पीले पीले थोड़े और दग में लग जाती है दोस्तों टॉंक और सवाई मादोपूर के बीच और इसके आसपास के रिया में यहां पर अम्रूदों के बाग बहुत है यह बाग दो साल पहले लगा हुआ है और इसके अभी अम्रूद लगने सुरू हो गए हैं ऐसे ही एक बाग के अंदर विजिट करने आज हम आये हैं एक सोड़ी हो और सब्सक्तर ख़या और समय व्युक्त पर्सन और सब्सक्राइब लिए हैं तो अच्छा जोड़ो अचा कितना किलो किलो होगा इस यह नहीं हैं 20 किलो शाड़ीं को बीच के आगए एक में दस किलो तो दो में 20 किलो बेच के आगे आप नहीं यह पोड़ा कितना पुरा ना होगे कब लगाए था आपने यह तो बाइट दो साल को और तीन सी तीसरी में लगए अच्छा तीसरा वह बस साल को ने दो ही है दो ही साल है पिछले साल लगे थे गया है अच्छा बड़े बड़े लगे थे इस पार मतलब ज्यादा बारिस यह से कुछ हुआ है अम्रुदों कभी नुक्सान है ऐसे खराब हो गए अच्छा यह खराब हो गए इसमें से कीड़े भी निकलते हैं क्यों ज्यादा बारिस से कीड़े निकलते हैं रोग लगा है मतलब ज कुई नहीं लेगा और यह एकदम सही है कितने मेने तक चलेगे इनकी फसल ने चाहर महीने चाहर महीने चले शर्डींगां चाहर चाहर महीने चाहर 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 तो फिर खाने लाइक नहीं होता है पर खाबा में अच्छा जो इतना पीला हो जाए वो खाने लाइक नहीं होता इस आफ यह साई आप नमक लगा को आटे हो यह सीधा है अच्छा नहीं लेंते हैं इनकी सबजी भी बना इनकी जो है इसकी सबजी बन जाएगा तो दो चार साल में जब ओर ज्यादा बड़े हो जाएंगे तो और ज्यादा अम्रूत देंगे फिर यह अभी तो कम होगे अठो arises उर यहसरrog दो सब्सक्राइद referee आंटी जीन कहें आँपाई ळोस सीектив आँपाई मेरं बसक्लब चौटा बाक्चा बेस्की पुल जागा फुल जागा बडिया सब्सक्राइब wijट टोड़ें, लिए अब गोड़ाई आधा के पाने के जमीन.. पोरिंगों सब्सक्राइब मंतने से अफसे नहीं निवनहीं तुरोड के खरोगों市न यहीं दोस्तों आ вспद अमुरुदयों के बाग नै इस तरह से अपने ऐनधों scorain ale तोड़ रहे हैं यह हमारा पहला अनुबव है और यहां पर यह जो किसान है खुद इसी तरह से फलों को तोड़ करके और मंडी में लेकर करके चाते हैं तोड़ से तोड़ से तोड़ अच्छा आप गुमा के तोड़ते हो तो लाल कैसे हो गया यह पूरा है अच्छा इसके कोई बीमारी लग गई तो यह इसी साल सुक आएगा इसके अंदर क्या निकलेगा यह निकाल रही है कर दोड़े हो कि कि इतना भीगा में आपके अभी मेरूद यह बाई तीन से शैट पोड़ा ती बड़ा बड़ा गिनके लगए हुए हैं अब एक दो तीन चारे से तीन सो शाट हो गया अच्छा अब यह और लगाएं शाट अच्छा यह दो साल हो गया अभी लगैंके इसी साल गयां अच्छी पैदावार होती एंसे बिंसाल पैदा ओई नियुक्स आपने अच्छी हो जाती है ठीक ठाक हो जाती है पहले क्या वोते थे यहां पर गयों अच्छा गयों चाव चना और सर्सों तो उससे ज्यादा अच्छा है कि फाइदे काई चाहिए उनसे फाइदा है और बार-बार लगाना भी नहीं पड़ता अब लाग यह तीस साल तक एस अब इनमें आपने ठेकदार आजाता ने एक लाग का आशा बखते इस तो फसल फसल अम्रूदन की अच्छा किसी मालों ठेके पर देओ तो अब फुला बेचंगा ने अब बखेगा जी बखेगा ज्यादा बख जाएगा ज्यादा बख जाएगा यह तो बड़ी आए जिता बड़ा होगा उसके अम्रूद ज्यादा लगें जिता ज्यादा लगेंगे अब इसे छोटे हैं तो एक के मुश्किल से सो एक लगते होंगे बीच में इतने दूरी रख रखी है यह बाद में आएगे ना पूरे आपसे मिल जाएंगे इतने फिट की दूरी रखी है शोड़ा ने 10 12 16 16 16 फीट की दूरिए आपसे मिल जाएंगे तब एक दम चतरी ज्यादा पश्किल और चतर शेयां होगे तो फिर अमरूद भी जभर दस्त होगे। कितने फिट हो गाई पाइप दाच अच्छा यह 200 हो गा ने यह 100 हो गाई यह 100 होगा ने को आप ऐसे नहीं बिलाते के पूरी जमीन एक साथ पीती हूं यह एक साथ तो इसका क्या कम हेशिया अब गजने टरब और अर्लेंद बचरिये लें ना तो चाह बोर खेतना जखना आप थाए दोर शेपाने लाने के लिए तो आप बिती है? इसकी लगदाएगी छोड़ देने झाल झाल